जय श्री कल्कि, जय सिया राम, जय हनुमान। भगवान कल्कि बढ़ चले अग्निपथ पर अपनी शपथ के साथ। जी हाँ, उनकी शपथ कौन सी? वो कि इस धरा को वो बनाना चाहते हैं इस लायक कि लोग खुशहाल ज़िंदगी जी सकें, हर चेहरे पर हो खुशी, हर दिल में हो सुख, और ऐसा बने हमारा हिंदुस्तान। जी हाँ, भारतवर्ष को बनना है विश्वगुरु, लेकिन उसके लिए आज परिस्थितियाँ इजाज़त नहीं दे रही हैं। कारण बहुत सारे कंट्रीज़ आज भी अपने आप को ही सुपर पावर मानकर बैठे हुए हैं और आने वाले समय में उन्हें ही बनना है विश्वगुरु, जिसकी तैयारी वो कर रहे हैं। तो जब हर कोई अपने यहाँ अपनी ताकत को दिखलाते हुए शक्ति प्रदर्शन कर रहा है, तो भगवान कल्कि, वो तो भगवान है, अवतार है श्री हरि के भगवान कल्कि, तो वो क्यों ना अपनी ताकत वो लोगों को बतलाएं कि वास्तव में जब देवताओं और असुरों का संग्राम होता है तब तब जीत असुरों की नहीं बल्कि देवताओं की ही होती है। धर्म युद्ध का समय और हर कोई आज चल पड़ा है उस राह पर जिसमें बहुत सारे चैलेंजेस को वो फेस करते हुए और अपनी बातों को गुपचुप रखते हुए अपने मिशन में विजयी, विजयी होने के लिए वो लगातार आगे बढ़ता चला जा रहा है। भगवान कल्कि ने भी शपथ ली है इस धरा पर आने के पहले कि वो युग परिवर्तन के जिस मिशन को लेकर पहुंच रहे हैं धरा पर, उसमें उन्हें अनकंडीशनल विक्ट्री मिलनी ही है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस के साथ नहीं बल्कि तैयारियों के साथ। और वो तैयारी ऐसी जिसके कारण इस धरा पर जितने भी असुरगण आज तक मौजूद हैं और आज भी अपनी मनमानी करके इस धरा को लहूलुहान कर रहे हैं, उनका खात्मा करने की तैयारी। भगवान कल्कि ने वही शपथ ली है कि धरती पर एक भी असुर बचने ना पाए। कारण अगर एक भी असुर बच गया तो रक्त बीज की तरह न जाने कितने असुर को फिर वो जन्म दे देगा और फिर ये धरती कभी भी खुशहाल नहीं बन पाएगी। लेकिन इस धरती में सतयुग का आगमन कराना भी इतना आसान नहीं है। तभी तो श्री हरि को चूंकि पता था कि ये युग ऐसा युग है जहाँ पर एक से एक महारथी, एक से एक भयंकर असुर और एक से एक ताकतवर कुटिल बुद्धि वाले असुर मौजूद रहेंगे, इसलिए उनकी तैयारी भी ब्रेन एंड ब्रॉन के द्वारा करवाई गई भगवान परशुराम के द्वारा। उनकी फिजिकल स्ट्रेंथ जितनी ज़्यादा उतनी ही ज़्यादा, उससे भी कहीं ज़्यादा उनकी डिवाइन विजडम। और जब ये दोनों काबिलियत किसी के पास हो तो वो दुनिया को ख़त्म करने से कभी भी पीछे हट ही नहीं सकता और उसे अनकंडीशनल विक्ट्री मिलती ही है। तो भगवान कल्कि भी बाकियों की तरह बढ़ चले अपने कलयुगी अग्निपथ पर, क्योंकि उन्हें खत्म करना है उन असुरों को जिन्होंने प्रकृति के नियमों के साथ न सिर्फ खिलवाड़ किया, आज भी कर रहे हैं अपनी कुटिल बुद्धि के कारण। इस धरा पर जो अच्छे लोग हैं उन्हें रहने नहीं दे रहे हैं। अन्याय और उत्पीड़न का ये हाल है कि हर कोई बस यही प्रार्थना कर रहा है, हे प्रभु बचा लो हमें, हे प्रभु इस दुनिया को बचा लो, हे प्रभु अब अपनी विनाश लीला का अंत करो। लेकिन समय का कैलकुलेशन बहुत सटीक भगवान कल्कि लेकर इस धरा पर आए हैं, तो उनके राइट कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग ही सारे कार्य हो रहे हैं। आज एक तरफ प्राकृतिक आपदाएं इंसानों को बुरी तरह से प्रताड़ित कर रही हैं, बेचैन कर रही हैं, दुखी कर रही हैं, तो दूसरी तरफ आग का तांडव, जल प्रलय एक तरफ जिसके कारण इंसान परेशान, तो दूसरी तरफ आग का तांडव और फाइव एलिमेंट्स अटैक जो हो रहे हैं, जिनके कारण अब दुनिया वालों का जीना हराम होता चला जा रहा है। एक के बाद एक ऐसी मुसीबत इंसान के सामने आती चली जा रही है कि वो लाख चाहकर भी मुसीबतों से छुटकारा नहीं पा सक रहा है। इसी तरह भगवान कल्कि भी जब आए हैं इस धरा पर, उनके लिए भी सारी चीज़ें बहुत स्मूथ नहीं होंगी, क्योंकि असुर जब इतने ताकतवर हैं तो भगवान कल्कि को भी अपना पैतरा तो आजमाना ही पड़ेगा। उन्होंने भी तैयारी पूरी की है और इसलिए मैंने कहा टाइटल में कि उनका भी ये अग्निपथ है और इस अग्निपथ पर अपनी शपथ को पूर्ण करने के लिए वो पूरी तरह से अब तैयार है। मज़ा चखाएंगे वो एक एक असुर को जो कि बाप बाप बोलकर चिल्लाएगा, क्योंकि अब उनके पास वार्निंग देने के लिए अब टाइम नहीं है। बहुत हो चुकी वार्निंग की बात, अलर्ट की बात, लेकिन अब है ज़ोरदार एक्शन लेने की बात। Thank you very much for watching my video.